साउथ की सस्पेंस, स्ट्रील और मडर मिश्ट्री से बरी हुई मूविस को देखना चाते हो तो वीडियो को बिना स्किप किये पूरा जरू से देखना हम आपके लिए हरो देख से एक बढ़कर मूविस को लाते रहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू से कर देना और आपको कौन सी मूवी चाहिए उसका नाम हमें कमेंट में दिख देना ताकि अगले वीडियो भी में उस मूवी को लेकर आ सकते तो चलिए बीना टाइम वेष्ट किये वीडियो को शुरू करते हैं नमबर पांच पर है 2023 में रिलीज हुई एक जबरदस सस्पेंस ट्यूर मूवी इरत्ता मूवी को MDP से 7.8 की रेटिंग मिली खूई है कहान ही है प्रमोद और वीनोद नामक दो जुड़वा भाई की ये दोनों भाई एकी बॉलिश रिसन में इंस्पेक्टर है एक दी नचारक्त से ही वीनोद के कमरे से गोली चलने की आवज आती है जैसे ही पूलिस वहाँ पर जाते हैं उनको वीनोद की लाश मिलती है प्रमोद को ये बाद पता चलते हैं वो क्राइम सिन पर पहुँच जाता है इसके बाद प्रमोद और बाकी पुलिस वाले वीनोद की हत्या का राजपता करने में लग जाते हैं तो आखिर इस बंद कमरे में वीनोद को किसने मारा है ये मिश्टरी कैसे सॉल्व होती है प्रमोद इस किलर को कैसे पकड़ता है यही जानने के लिए आपको ये फिल्म देखने हैं इस फिल्म का स्क्रिन प्ले ड्रामा और सस्पेंस काफी जबर दस्त है आती कहानी इंट्रेस्टिंग होने के साथ आप इस मूवी से जुड़े रहते हैं इस मूवी तो काफी अच्छी है लेकिन हाल फिलाल ये मूवी हिंदी में अवेलेबल नहीं है ये मूवी जैसा ही हिंदी में आती है मैं उसे आपको ट्रेलिगरम में फ्रोड़ करवा दूँगा फिलाल आप इस मूवी को इंग्लिश सब्टैल के साथ देख सकते हैं नमबर 4 पर है 2023 में रिलिज हुई एक ड्रामा फिलर मूवी कुट्टे मूवी को अमडिबी से 5.9 की रेटिंग मिली हुई इस फिल्म की कहान ही परिस्तितियों पर आधाय थे मुंबई के तीन बागों में बटे लोगों का मकसद करोड़ रूपे की लूट करना है पैसो को लेकर सब की अपनी-अपनी मजबूरी है आखिर में प्लैनिंग करकर ये एक दूसरे से अंजान लोग अलग-अलग करके कावड़ रूपे की लूट करने के लिए निकल पड़ते हैं आगे आपको यही देखना है कि ये तीन बाग में बटे लोग कौन है और इनकी ऐसी क्या मजबूरी है जो इनने करोड़ रूपे की लूट करवाए इस फिल्म के कहान ही काफी शानदार और इंट्रेस्टिंग है फिल्म का स्क्रिंप्रे ड्रामा अच्छा है पीशे के थोड़ा स्लो चलता है लेकिन फिल्म पर आपको फिल्म में थ्रिल अच्छा देखने को मिलता है इस मूवी को आप एक ट्राइज जरू से दे सकते हैं नमबर तीन पर है 2020 में रिलिज़ हुई एक सस्पेंस क्राइम थिलर मूवी अंजाम पतिरा आम डिबी से मूवी को 7.9 की रेटिंग हासिल हुई एक साइको सीरियल किलर जो की एक एक करकर बड़ी बेरेम में से पोलिस वालों की हत्या कर रहा है अब बनवर जो की क्रिमिनल लॉजिस्ट है वो इस केस को सॉल्ट करने के लिए केरला पोलिस की मदद करता है आखिर कौन है साइको सीरियल किलर और आखिर क्यों उसे पोलिस वालों की हत्या कर रहा है फिल्म में दिखायागा स्क्रिन प्ले, ड्रामा, बेक्ग्राउंड, म्यूजिक काफी जबर दस्त है फिल्म में आपको ऐसे टर्न और ट्विस्ट देखने को मिलते हैं जो कि आपको चौका कर रख दिनगे और फिल्म का क्लाइमेक्स जो कि आपके होशुडा दिने वाला है मुवी हिंदी में यूट्टूब पर अवेलिबल है जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्टर में देखने को मिल जाएगी नमबर दो पर है इसी साथ 2023 में रिलिज़ हुई एक एक्शन थिलर मुवी मिशन मजनू जिसके MDP रेटिंग है 7.2 कहानी है रो एजेंट अमन्दीप की जिसे रॉकी टीम पाकिस्तान बीचती है क्योंकि उसे पाकिस्तान में रहकर मिशन मजनू के तहत पाकिस्तान की नुक्लियर स्टेटरजी का पता लगा कर उससे जुड़ी इंफर्मिशन भायत को देना है कैसे हमन्दी पाकिस्तान में रहकर इंडिया को सारी स्टेटरजी बताता है यह अपाकि फिल्म में देखिएगा इस फिल्म की कहानी अच्छी और दिल्चस्प है फिल्म में आपको स्क्रीन प्ले, एक्शन, सीन्स और काफी अच्छा बेक्गराउंड मुजिक देखने को मिलता है मुवी को हिंदी में यूट्टूब पर अनोफिशल तरिके से अपलोड किया गया है मुवी कॉपी राट की वज़े से कभी भी डिडिट हो सकती है तो जल्दी से जाए और इस मुवी को देख लीजी नंबर वन पर है 2022 में रिलिज़ हुई एक बैतर इन सस्पेंस क्राइम थिलर वेब सीरीज जिसका नाम है दिल्ली क्राइंड सीरीज को अमड़ी से 7.9 की नेटिंग मिली हुई है सीरीज का पहला सीजन निर्भाय केस जैसे सची कटना से प्रेरित था और अब ये दूसरा सीजन भी दिल्ली की सची कटना से प्रेरित है दिल्ली में हो रहे हैं मल्टिपल मर्डर्स की कहानी को दिखाया गया जिसके पीछे कच्छा बने नामा के खतरनाग गैंग का हाथ है ये एक दिल्ली में स्थित बड़ा गैंग है जो कि एक के बाद एक अत्रंगी तरीकों से सेर के बुजर्गों की जान ले रहा है इन्वेस्टिगेशन के लिए वर्तिका चतुरवेदी को बुलाया जाता है सीरीज में आपको आकर यही देखना है कि इन सभी हत्यों के पीछे किलर कौन है और DCP वर्तिका चतुरवेदी इन किलर तक कैसे पहुंचती है दोस्तों ये एक जबर्दस थिलर सीरीज है